मिलन को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। मिलन को इंग्लिश में आप मीटिंग, To meet या यूनियन कह सकते हैं। M double E T I N G meeting या To meet यानी M double E T meet और U N I O N union. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि समुद्र किनारे पर हमारा मिलन एक यादगार अनुभव था, तो आप कह सकते हैं Our meeting on the sea shore was a memorable experience. Our meeting on the sea shore was a memorable experience. या अगर आप ये कहना चाहें कि शादी के बाद दो परिवारों का मिलन सामाजिक एकता को बढ़ावा देता है, तो आप कह सकते हैं The union of two families after marriage promotes social unity. The union of two families after marriage promotes social unity.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।